Azadi fund Azadi fund Azadi fund.
तो यहाँ पे आजादी के नारे लगने चाहिए।
नमस्कार, मैं राजीव चौधरी। Supreme Court समलैंगिक शादी को कानूनी मान्यता दिलाने की मांग से जुड़ी याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। इस मामले की सुनवाई 18 अप्रैल को शुरू हुई और Supreme Court रोजाना इसकी लाइव स्ट्रीमिंग भी कर रहा था। देखा जाए तो इस मामले में सरकार और Supreme Court आमने सामने है। जहां सरकार का पक्ष है कि Same sex marriage नहीं होगी, ये डिमांड सिर्फ शहरी इलीट क्लास की है, इसमें आम नागरिकों के हित प्रभावित होंगे। वहीं Supreme Court ने पूछा था कि तीन मई तक सरकार ये बताए कि उनकी ज़िंदगी को आसान करने के लिए सरकार क्या कदम उठाने जा रही है। इस पर सरकार ने आज कोर्ट से कहा कि समलैंगिक जोड़ों के सामने आने वाली समस्याओं को लेकर एक पैनल का गठन होगा। ये पैनल कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में गठित किया जाएगा। यानी मामले को बिल्कुल आसान भाषा में समझे तो कुछ यूं है कि क्या दो लड़के आपस में शादी कर सकते हैं या फिर दो लड़कियों में आपस में शादी हो सकती है। सबके अपने अपने दावे हो सकते हैं और किए भी जा रहे हैं, क्योंकि जब साल 2018 में धारा 377 को मान्यता मिली तब देश में एक बड़े तबके ने इसका ढोल बजाकर स्वागत किया था।
Azadi fund Azadi fund Azadi fund.
तो यहाँ पे आजादी के नारे लगने चाहिए।
यानी सरकार का पक्ष है कि जरूरत शहरी लोगों की है, इसे सबके ऊपर ना थोपे। लेकिन कोर्ट कह रहा है कि मानो ये सबकी जरूरत हो। लगता है वे दिन अब दूर नहीं जब माता पिता अपने बच्चों से कहेंगे कि जात पात और धर्म को किनारे करके बेटा तुम अपने जीवन के लिए एक लड़की ही खोजना, लड़का नहीं। इसके उलट ये बात वो बेटी को भी समझाएंगे कि उन्हें अपनी बेटी के लिए लड़का ही चाहिए, ना कि लड़की। ये कोई कल्पना मात्र नहीं है, बल्कि यूरोप और अमेरिका के कई देशों में घट रहा एक सच है। नजर घुमाकर देखिए, पश्चिमी देशों के अनेक सेलिब्रिटीज के जीवन समलैंगिक संबंधों पर चल रहे हैं। आंकड़ों के अनुसार भारत में मुंबई, चेन्नई और गोवा में भी समलैंगिक संबंधों में पिछले पाँच साल में डेढ़ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। ये तीनों शहर समलैंगिकता के बड़े केंद्र के रूप में भारत में उभरे हैं। दुनिया जानती है कि प्रकृति ने महिला और पुरुष को एक दूसरे के पूरक के तौर पर बनाया है। दोनों के बीच उत्पन्न हुए शारीरिक संबंध एक नए जीवन, अगली पीढ़ी को जन्म देते हैं। अब ये समलैंगिक लोग किस चीज को जन्म देंगे, आप बखूबी समझ सकते हैं। देखा जाए तो समलैंगिक संबंधों की मांग करने वाले अधिकांश लोग आज के युवा हैं। अपने मानसिक आनंद की तृप्ति के लिए लोग लड़ रहे हैं, किंतु कल जब ये लोग बुजुर्ग होंगे तब कहाँ होंगे, कहाँ जाएंगे, कौन इन्हें संभालेगा, कौन इनकी देखभाल करेगा, समाज पर बोझ बढ़ेगा या सरकार पर, या फिर इनकी इस अप्राकृतिक आदतों का दंश आने वाले सभ्य समाज के बच्चे भी झेलेंगे।
तब क्या यह अपराध की श्रेणी में नहीं आएगा? क्या तब यह अपराध नहीं माना जाएगा? आखिर इन सवालों के उत्तर कौन देगा? क्या समलैंगिक समुदाय का कोई मौखिक प्रवक्ता इस समय खड़ा दिखाई दे रहा है? कुछ लोग सोच रहे होंगे कि इससे समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है। हर एक इंसान की अपनी मनोवृत्ति है, वो अपनी मनोवृत्ति लेकर पैदा होता है। जो लोग ऐसा सोच रहे हैं उन्हें नहीं पता कि यह घटनाक्रम कोई आधुनिक भारत का न्यायिक किस्सा नहीं है, बल्कि भारतीय संस्कृति पर हमले की एक सोची समझी नीति का हिस्सा है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में चेन्नई में जन्मी अंजलि गोपालन, जो अमेरिका में पली बढ़ी और उसने साल उन्नीस सौ पचानवे में नाज फाउंडेशन नाम की संस्था की नींव रखी। शुरुआत में संस्था का कार्य एचआईवी से ग्रस्त लोगों की देखभाल करने, उन्हें सहयोग देना था, किंतु अपनी स्थापना के छह सालों बाद ही नाज फाउंडेशन ने अपना असली रंग दिखाना शुरू किया और समलैंगिक यौन संबंधों का मुद्दा पहली बार साल 2001 में दिल्ली हाई कोर्ट में उसने उठा दिया और आखिर आज उसे अपने मूल उद्देश्य में लगभग सफलता भी मिलती जा रही है। संस्था और इससे जुड़े आधुनिक बुद्धिजीवी तर्क दे रहे हैं कि आदिम युग में जब समाज सभ्यता जैसी कोई चीज मौजूद नहीं थी, तब भी समलैंगिक संबंध बड़े ही सामान्य समझे जाते थे। आज भी विश्व की बहुत सी आदिवासी जनजातियों में समलैंगिक संबंध बिना किसी रोक टोक के अपनाए जाते हैं, ये उनका तर्क है। यदि ये तर्क है तो इस पर शर्मानी चाहिए। क्या हम आज 21वीं सदी में हैं या आदिम सभ्यता में? जो लोग इस तरह की चीजें स्वीकार कर रहे हैं, आखिर उन्होंने कौन सा बौद्धिक विकास किया? क्या ऐसा नहीं है कि कुछ लोगों के व्यक्तिगत मानसिक शारीरिक आनंद ने लोगों को आज उल्टा आधुनिक से आदिम युग तक पहुंचा दिया? आखिर क्यों प्राचीन अशिक्षित सभ्यता की तुलना आज की शिक्षित सभ्यता से की जा रही है? ये जरूरी है या इनकी मजबूरी है? इस प्रश्न का जवाब कौन सा बुद्धिजीवी देगा? आज कुछ लोग भारतीय इतिहास और पौराणिक ग्रंथों के कुछ किस्से लेकर ये समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि ये भारतीय संस्कृति का हिस्सा है। बीबीसी जैसे बड़े पोर्टल ऐसा बता रहे हैं। जैसे कुछ बुद्धिजीवियों ने महादेव शिव का अर्धनारीश्वर वाला रूप समलैंगिकता से जोड़ दिया, तो किसी ने पौराणिक आख्यान विष्णु का मोहिनी रूप धारण करके शिव को रिझाना अप्राकृतिक संबंधों से जोड़ दिया। कुछ कल्पित किस्से उठाकर ये साबित करने की कोशिश की जैसे भारतीय सभ्यता आदिकाल से अप्राकृतिक संबंधों के आसपास ही जमा रही हो। यदि ऐसा था तो क्यों ऋषि वात्स्यायन ने कामसूत्र में यह सब पूरी तरह निषेध माना और स्वास्थ्य के लिए संकट के तौर पर दर्शाया? लेकिन वैदिक काल के उदाहरण इन पश्चिमी सभ्यता के दत्तक पुत्रों को कड़वे लगते हैं। जबकि मुगल शासकों की कहानियां भला किसे नहीं मालूम। उनके तो लंबे चौड़े हरम होते थे, उनके शौक का भी अपना एक खास आलम था। मुगल काल के इतिहासकार कहते हैं कि उन शासकों के हरम में खूबसूरत, कोमल और कामुक किस्म के युवकों को रखा जाता था। कहते हैं कि मध्य एशिया तक फैले इन अमीर मुगलों के हरम में स्त्रियाँ कम और युवक ज़्यादा होते थे। उन युवकों से ये लोग इश्क फरमाते थे। द हिंदू में छपे एक आर्टिकल के अनुसार मुगल शासक अकबर भी समलैंगिक था। बाबरनामा के अनुवाद के हवाले से लिखा गया कि उसे नवयुवकों से प्रेम करने का शौक था। वो जितना लड़ाकू था, उतना ही लड़कों के वशीभूत भी रहता था। शाहजहां को लेकर भी दूसरा ज़िक्र इतिहासकार टवेर्नियर ने किया है। उनके अनुसार बुरहानपुर के गवर्नर की हत्या हुई तो पता चला कि हत्या समलैंगिकता के चक्कर में हुई। दूसरे इतिहासकार कहते हैं कि अकबर के शासनकाल में भी ऐसी घटनाएँ हुई। अकबर के दरबार में तब खान जमान उर्फ़ अली कुली खान हुआ करता था। वो पानीपत की दूसरी जंग का हीरो कहा जाता था। कहते हैं अकबर का उस पर दिल आ गया था। यही नहीं, मध्यकाल के सूफी कवियों ने जो कविताएँ लिखी, उनमें ऐसे ही युवकों के इश्क का बड़ा उपमान किया गया है। मसलन मध्यकाल में एक सूफी कवि सैफी अपनी एक फारसी कविता में लोगों को सलाह देते हैं कि किसी की ज़िंदगी तभी पूरी होगी और खुद में कामयाब, पास में हो सुंदर लड़का और अच्छी शायरी की किताब। अब पता नहीं कोर्ट और कानून एक बार फिर भारत को मुगल काल की ओर क्यों धकेलना चाहते हैं, जबकि असल मायनों में एक शोध की माने तो करीब पचहत्तर फ़ीसदी समलैंगिक व्यक्तियों को डिप्रेशन और उदासी का शिकार पाया गया। इनके अलावा आत्महत्या, मादक द्रव्यों के सेवन और रिश्तों की समस्या की आशंका भी इनमें बनी होती है। जहाँ ऐसे रोग के लिए उपचार के केंद्र खड़े करने थे, वहाँ इस बीमारी को समाज का हिस्सा बनाया जा रहा है। स्त्री पुरुष के बीच का नैतिक संबंध है विवाह, जिसे समाज द्वारा जोड़ा जाता है, उसे प्रकृति के नियमों के साथ आगे चला जाता है। समाज में शादी का उद्देश्य शारीरिक संबंध बनाकर मानव श्रृंखला को चलाना है, यही प्रकृति का नियम है जो सदियों से चलता आ रहा है। लेकिन समलैंगिक शादियाँ या यौन संबंध ईश्वर द्वारा बनाए गए इस मानव श्रृंखला के नियम को बाधित करते हैं। प्राकृतिक शादियों में महिलाएँ बच्चों को जन्म देती है, जबकि एक लिंग की शादियों में दंपत्ति बच्चा पैदा करने में प्राकृतिक तौर पर असमर्थ होता है। तो क्या साफ़ तौर पर यह मानसिक बीमारी नहीं है? इसे उदाहरण के तौर पर देखें तो थोड़े समय पहले कुछ शांति दूतों ने हरियाणा के मेवात में मिलकर एक बकरी के साथ यौन पिपासा शांत की थी, जिसे सभ्य समाज और कानून ने बर्दाश्त के बाहर बताया था। यदि ऐसे लगातार 10 से 20 मामले सामने आए और कोई संस्था इनके पक्ष में खड़ी होकर ये मांग करे, ये तो मनुष्य का अधिकार है, ये उसके जीने का ढंग है, अतः इसे भी कानूनी रूप से मान्यता दे दी जाए, तब क्या होगा? क्या आधुनिकता के नाम पर समाज और कानून इसे भी स्वीकार कर लेगा? यदि हाँ, तो फिर जो धर्म, कानून और समाज जो मनुष्य को मनुष्य बनाने में सहायता करता है, उसका क्या कार्य रह जाएगा? अपवाद और अपराध हर समय और हर काल में होते रहे हैं, पर जरूरी नहीं कि उन्हें अधिकार की श्रेणी में लाया जाए। वैसे तो भारतीय परंपरा संयम पर आधारित है, उसके आराध्य पवित्र चरित्र वाले श्री राम और माता सीता है। रामायण है पति पत्नी के आपसी पवित्र रिश्तों का बड़ा महाकाव्य है, जो हर एक भारतीय के जीवन का उच्च आदर्श है। साधु संत संयम के सहारे श्रद्धा, वंदना और आकर्षण के केंद्र है। महर्षि वाल्मीकि से लेकर महावीर, बुद्ध, शंकराचार्य और दयानंद सरस्वती जैसे दूसरे महापुरुषों का जीवन संयम का प्रतिमान है। समलैंगिकता तो कभी भी भारतीय संस्कृति का हिस्सा नहीं रही और न उसे समाज और धर्म ने स्वीकार किया, लेकिन फिर भी कोर्ट और कानून में इसे एक जरूरी हिस्सा बनाया जा रहा है।